हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Easy Bankers चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो भी students Bihar post matric scholarship form apply का वेट कर रहे हैं, उन्हीं के रिगार्डिंग हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट लोग का ही डाउट है कि सर जिनका पेमेंट नहीं मिला है वह अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, ये भी क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है कौन कौन सेशन का हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यह बहुत ही एक इम्पोर्टेंट डाउट है और बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट है कि सर हम कौन कौन सा सेशन का जो है इस बार जो है फॉर्म अप्लाई होगा तो हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और फॉर्म अप्लाई जो है आपका स्टार्ट हुआ है कि नहीं, ये भी हम लोग आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। यहाँ पे हम लोग bihar_post_matric_scholarship के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको आने के लिए गूगल पे आपको सर्च करना पड़ेगा P M S online dot B I H dot N I C dot in, तब आप bihar_post_matric_scholarship के ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देखें तो जो आपको हम एक वीडियो बना के बतलाए थे कि जो आपका एजुकेशनल डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिस निकाला गया था अप्लाई फॉर्म से रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहला डाउट क्लियर कर दे कि आपका फॉर्म अप्लाई हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे देखिए क्लियर मेंशन किया गया था, हम आपको बता दें हाँ कि PMS पोर्टल पर वित्तीय वर्ष 22 से 23 के लिए दिनांक 10 सितंबर 2022 से लेकर दिनांक 9 अक्टूबर 2022 तक ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने से संबंधित विज्ञापन प्रकाशित करने हेतु जो है यह मीटिंग किया गया था। आज आपका जो है 11 सितंबर हो चुका है और यहाँ पे डेट लिखा गया था कि 10 सितंबर से आपका ऑनलाइन स्टार्ट होके 9 अक्टूबर तक आपका लास्ट डेट रखा गया है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं bihar_post_matric_scholarship का, यहाँ पे कोई ऐसा नोटिस जो है यहाँ पे अपडेट नहीं किया गया है कि आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो अभी जो है आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है। जैसे ही आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगा वैसे ही आपको यहाँ पे बोल्ड में जो है एक नोटिस जो है वह जारी कर दिया जाएगा, जैसे हर एक नोटिस जारी होता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेशन 18 से 19 के लिए जो स्टूडेंट को अप्लाई करना था उसके लिए यहाँ पे नोटिस जारी किया गया था कि आपका अप्लाई हो रहा है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट का एनएसपी के थ्रू पेमेंट, पेमेंट रिसीव नहीं हुआ है वह स्टूडेंट सिर्फ इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका 22-23 के लिए आपका, आपका अप्लाई स्टार्ट होगा तो यहाँ पे आपका क्लियर नोटिस आ जाएगा। अभी आपका जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन नोटिस निकाला गया था कि 10 सितंबर से स्टार्ट होगा, लेकिन लग रहा है कि 10 सितंबर से आपका फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ और आपका अप्रोक्स डेट जो है, संभावित डेट आपका जो है 15 सितंबर से आपका लगभग आपका जो है नोटिस ऑफिशियल वेबसाइट पे आने की संभावना है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट का पेमेंट नहीं आया है क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? तो हाँ, वो जरूर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पेमेंट से कोई लेना देना आपको नहीं है, आपका पेमेंट बाद में भी आ सकता है। अगर आपका फॉर्म जो है अप्लाई हंड्रेड परसेंट होगा, आप अपना फॉर्म जो है ज़रूर भरिएगा अगर आपका पेमेंट आया है या नहीं आया है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका कुछ डाउट था कि कौन कौन सेशन का हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए क्लियर मेंशन किया गया था नोटिस में कि आपको जो सेशन 2022 से 23 है इसके लिए ही आवेदन मांगा जाएगा, ठीक है। जो स्टूडेंट का आवेदन छूट गया है 19 से 20 वाला और 20 से 21 वाला, वह जो है अब इस बार अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पहले जो है आपका बिहार पोस्ट मैट्रिक जो स्कॉलरशिप का जो जो आप वेबसाइट देख रहे हैं यह पहले अवेलेबल नहीं था, ठीक है। हम लोग को एनएसपी के थ्रू पेमेंट मिलता था, स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता था किया जाता था आपको नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के थ्रू, जो आपको 2018 से 19 तक मिला था। लेकिन 19 में और 20 में जो है आपका ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरा गया था, क्योंकि केंद्र सरकार के द्वारा जो है बिहार सरकार वहाँ पे फॉर्म अप्लाई नहीं करवाई थी। उसी के कारण जो है आपका दो सेशन का जो है स्टूडेंट का अप्लाई नहीं हुआ था, 19 वाले का और 20 वाले का। जो आपका 21 में है, जो आपका फुल्ली जो है आपका वेबसाइट रेडी होके, तो आपको 21 में जिस समय फॉर्म अप्लाई हुआ था उस समय आपको 19 20 और 20 21 का भी अप्लाई किया गया था, तीन थ्री इयर्स का, ठीक है। लेकिन इस बार कुछ ऐसा नहीं होने वाला है, जो स्टूडेंट का अप्लाई नहीं कर पाए वह फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, सिर्फ इसमें 2022 से 23 सेशन वाले स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकते हैं, इससे पहले वाले स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उस समय कोविड भी था, इसीलिए जो है वह फॉर्म नहीं फिल हुआ था, जिसके कारण जो है दोबारा मौका दिया गया था 21 वाले में, ठीक है। लेकिन अब जो है मौका नहीं मिलने वाली है, सिर्फ आप 22 से 23 सेशन वाले अप्लाई करेंगे। अगर आपको बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप से रिलेटेड इसके अलावा भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.